दोस्त अब इक टाइम पर लोगो गोशेर से विड्रॉल से लेड़े काफी तकड़ा प्रॉब्लम आ रहा है जैसे कि प्रोसेसिंग में चलेता है ना मतलब कि एक बड़ जब यहाँ पर आपने विड्रॉल लगा दिया तो पता ही नहीं चला आपका जो विड्रॉल है वो कब बैंक अकाउंट में क्रेडिट होगा बस यह आ रहा है कि आपको जो विड्रॉल लगा दूसरा है दोस्तों रिजेक्शन का मतलब कि एक तरीके से जब भी यहाँ पर आप विड्रॉल लगाते हो तो दस से बार घंटी के बाद यहाँ पर आपके पास एक आप्शन आ जाता ह जहाँ लुटा है। जहाँ पर यह लिखा होता है कि आपने अपना बैंक अकाउंट जोडा हो यहाँ पर आपने आपको इन सारी प्रोग्ले विडियो करना में साही चल्दे बैन स्टार्ट करते हैं दोसरा सबसे पहले तो यहाँ पर आपको यह बता दूँ कि मैं आपको स्टार्टिंग से बताउगा इस किलाब दूसरों यहाँ पर उप पर reject कर दिया और यह बता रहा है कि यहां पर आपको अपना जो बैंक अगॉंटों से यहां पर आपको मोडिफाय करना पड़ेगा उसका भी यहां पर मैं आपको प्रॉबल बताऊंगों वो भी स्टार्टिंग से तो दोस्तों सबसे प्लेट तो यहां पर मैं कर देता है यहां पर आपके सामने option आ रहा होगा revenue record जैसी दोस्तों आप उसके ओपर क्लिक करोगा यहां पर मैं आपको बताऊंगों कि मेरा जो withdrawal था वो यहां पर जो rejected हो वापस से मेरे bank account में credit हो गया यहां पर आप लोग देख सकते हो कि मेरा जो यहां पर withdrawal हो चुका था औ बाद में यहां पर मतलब की 10 से 12 घंटे बाद मेरा जो withdrawal था वो वापस से मेरे account में मतलब की go share के account में यहां पर credit हो गया था और दोस्तों जैसे यहां पर आप expenses वाले option के उपर click करोगे यहां पर आप लोग क्लिक करोगे यहां पर आप लोग क्लियर देख सकते हो कि मैंने 13 तारिक को एक withdrawal लगा था जूकि सबसे पहला तो इन्होंने यहां पर bank fees जो थी वह यहां पर इन्होंने 100 पर अपने काट लिय तो मतलब कि आप यह मान के चलना कि 10 से 14 घंटे को बार अगर आपने अभी के टाम पर withdrawal लगाया होगा यहां पर पहले withdrawal लगा रखा होगा तो यहां पर 10 से 14 घंटे तो लगेंगे उसके बाद यहां पर आपको पैसा होगा वापस से आपके go share वाले account में चला जाएगा आप यहां पर मैं आपको यह भी बता हूँगा अगर आपको पैसा हो यहां पर reject हो यह बता रहे है कि यहां पर आपका जो बैंक अकाउंट है वो यहां पर गलत है आप अपने bank account को change लो तो सबसे पर दो यहां पर आपको यह बता दूँ आपर आप पहली बार अपना withdrawal ले रहे तो यहाँ पर आप अपना bank account चेंज कर लेना जैसे कि यहाँ पर आपना bank account चेंज कर लेना जैसे कि यहाँ पर आपको पैसा होगा वो मेरे bank account पे आ जागा तो यहाँ पर आप अपना bank account चेंज कर लेना क्योंकि हो जाता है कि यहाँ पर आपको पैसा निकाल रखा है तो यहाँ पर आपको कोई भी आपना bank account चेंज करने की ज़रूद नहीं है वरना बाद में यहाँ पर आपको प्रॉबलम हो सकती है आप दोस्तों यहाँ पर मैं आपको यह भी बताऊँगा कि कि इस तरीकी से यहाँ पर आपको जो bank account हो से यहाँ पर आपको चेंज करना इस वीडियो को पूरा ही देखना तभी यहाँ पर आप समझभाओगे मैं simply दोस्तों यहाँ पर इसे back कर देता हूँ यहाँ पर आपको सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है अब दोस्तों सिंपल यहाँ पर आपको आजाना है विड्रो वाले सेक्शन के ऊपर यहाँ पर आपको क्लिक कर दोगे यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आजागा जहाँ जहाँ पर एक आपको मेरी डीटेल दिखाई दे रहे होगा और यहाँ पर आप इसे चेंज भी कर सकते हो अगर यहाँपर आप उसे यूज़ करते हो तो वो इनके bank से यहाँपर लिंक नहीं है तो यहाँपर आप उस bank को कभी भी use मत करना यहाँपर आप नौने खुद ही यह वाली बात बोली यहाँपर आप लोग के लिले दिखाए दे रहोगा जापर कि इन्हों ने यह बाली बात red color में लिख रखी जिसका मतलब यह है अगर यहाँ पर आप इस bank को यूज करते हो तो हो सकता है कि यहाँ पर आपको पैसा है वो यहाँ पर नहीं आए इस वज़े से यहाँ पर आपको पैसा है वो आपके bank account में credit नहीं हो रहा है इसके लाव दूस्तों अगर आपको कोई डाउट और confusion भी आ रहा है तो भी आप मुझे कॉमेंट सेक्शन पूछ रहे ना मैं यहाँ पर हरे कॉमेंट देखता हूं और उन सभी का मैं reply देने की कोश करें ठीक है तो रहा है कि यहाँ झाला को का राना अरव मेद की आपको प्रूचाथ हूं पहा है क्ष़ कर रहे है तो है आपको अर नहीं हो अन्य को सांगर बंग ज honest यह हुआ है